दोस्तो सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है खूपसुरत महीना होता है ये महापर्व पूजा भगति तथा शिव को समर्पित है इस महीने को प्यार का महीना भी कहा जाता है धरम शास्त्रों के अनुसार सावन का महीना भारत महीने ही अपितु विदेशों में भ रखने से शुफलों की प्राप्ति होती है अच्छे वर की इच्छा रखने वाले लोग सावन सोमवार गवरत अवश्य रखें जो भक्त सचे दिल से भगवान शिव को पुकारता है भोले बाबा उसकी हर इच्छा अवश्य पूर्ण करते हैं एक बार सचे दिल से कमेंट 2022 चौदा जुलाई दिन गुरुवार को पड़ रहा है बहुत इशुब योग बन रहे हैं ये दिन साक्षात मंगल कारी है इस दिन आप भगवान शिव की पूजा अवश्य करें दोस्तो सावन का पहला सोमवार कब है आई जानते हैं सावन की महीने का पहला सोमवार 18 जुल मनाया जाएगा 11 अगस्त गुरुवार के दिन सावन की समापती होने से एक दिन पहले रक्षा बंधन का पर्व मनाया जाएगा दोस्तों लेकिन क्या आप जानते हैं कि सावन के पवित्र महीने में पांच गलती नहीं करनी चाहिए भगवान भुलेनात को तीन चीजे सोमव पार के वरत में नहीं चुड़ानी चाहिए साथी सावन में कौन कौन सी गलतियां करने से शिव नाराज होते हैं आईए ये भी जान लेते हैं लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक सरूर करें दोस्तों सावन के पवित्र महीने में सुबह χांएंगे और आप बिमार पढ़ सकते हैं सावन में बैंगन खाने से बचना चाहिए भगवान कुढ़न स्उब नाराज हों सकते हैं इस पवित्र महीने में में पति-पतनी को दूरी बनाकर रखने इचाहिए अगर आप सहिंखने नहीं रखते तो भगवान शिव हमेशा क के लिए नाराज हो सकते हैं सावन के पवित्र महीने में घर में रोना धोना नहीं चाहिए हमेशा खुश रहना चाहिए भगवान शिव बहुत प्रसन होते हैं और आपको माला माल कर देते हैं दोस्तों सावन के महीने में गलती से भी मास मत खाना मदीरा मत पीना लहसुन प्य को चुगली आदी नहीं करनी चाहिए नफरत नहीं फैलानी चाहिए घर में साफ सफाई रखना चाहिए सुबह जल्दी उठना चाहिए और रात में जल्दी सो जाना चाहिए सावन के महीने में बाल नाखुन शेविंग आदी भी नहीं करनी चाहिए इससे आपको पाप लगत क्योंकि उसके सर पर भगवान शिव का अशीरवात जो बन जाता है सावन में जितना हो सके गरीबों की सेवा करें बंडारा कराएं गरीबों में कपड़ें आदि बांडें भगवान शिव उस व्यक्ति को पल भर में धनी बना देते हैं सावन के इस पवित्र महीने में गरीब को खाली हाथ ना जाने दे गुंगे जीव को भोज़न अवश्य कराएं क्या पता उस गरीब के रूप में भगवान शिव हो या उस जीव के रूप में भी भगवान शिव हो सकते हैं इश्वर किसी भी रूप में आपकी परिक्षा लेने धर्टी पर आ सकते हैं आगे आपकी मर्जी है इसके साथ ही क्या आप जानते हैं कि सोमवार के वरत में ये फल कभी नहीं खाना चाहिए अगर आप गलती से भी इस फल को खा लेते हैं तो जिन्दगी भर भगवान शिव के क्रोध का आपको सामना करना पड़ सकता है आपका वरत भंगो सकता है यहां तक कि आपके परिवार पर कष्ट आ सकते हैं कम से कम सोमवार के वरत में आप ऐसा पाप कभी न करें शास्तरों में कहा गया है कि वरत धारी को उधार मांग कर फल आदी नहीं खाना चाहिए इससे पाप लगता है और वरत धूरा रह जाता है सोमवार का वरत हो या कोई भी वरत क्यों ना हो परोसियों से मांग कर कभी भी वृत आदी में फल वगएरा नहीं खाना चाहिए अगर आपको कोई भी अपनी मर्जी से खाने के लिए वृत में कुछ दे देता है तो उसे अब खा सकते हैं लेकिन वृत में कम से कम उधार मांग कर फल आदी तो नहीं खाएं इससे आपको पाप लग सकता है और व्यक्ति की पवित्रता भंग हो जाती है दोस्तों चाहे कुछ भी हो जाए ये गलती कभी मत करना शास्तरों के नुसार कुवारी कन्या को शिवलिंग कभी स्पर्ष नहीं करना चाहिए इसे पाप माना जाता है और दोस्तों वहीं जिस व्यक्ति के मन में इस तरी के प्रति गंदे विचार है या वो व्यक्ति गालियां देता है तो बगवान शीव ऐसे व्यक्ति को नर्क में भी स्थान नहीं देते ऐसे व्यक्ति की पूजा कभी सवी कार ही नहीं करते दोस्तो कुवारी लड़के इस वरत को जरूर रखें अगर पाना है महादेव जैसा पती तो इस वरत को कुवारी कन्या जरूर रखें खास तोर से सावन में जब कुवारी कन्या इस व्रत को भली भांती रखती है तो यकीनन उसे महादेव जैसे पती की प्राप्ती अवश्य होती है दोस्तो सावन के इस पवित्र महीने में अगर जिस व्यक्ती को पांच संकेत मिल जाते हैं तो इससे ये पता चलता है कि महादेव आपकी भक्ती से बहुत प्रसन है और आपको धनी होने से कोई रोक नहीं सकता तो चलिए जान लेते हैं नंदी महराज भगवान बोले नात के वाहन है नंदी को भगवान शिव का दवार पाल भी कहा गया है नंदी महराज को बुध्धी और ज्ञान का प्रतीक माना गया है शिव के मंदिर के बाहर हमेशा नंदी महराज विराजित रहते हैं लेकिन अगर सावन के इस पवित्र महीने में अचानक से नंदी महराज आपके दरवाजे पर आ जाए और घर की चौकट को सींग मारने लगें तब आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान शेव आपके घर में आने वाले हैं क्योंकि ये अनके आने का संकेत है भगवान शेव आपकी भग्ती से बहुत प्रसन है आपको धनी होने से कोई नहीं रोख सकता लेकिन याद रहे नंदी महराज को तिलक लगा कर मीठा भोग जरूर खिलाएं सावन के पवित्र महीने में अचानक से आपके सपनों में अगर शिवलिंग दिखाई दे जाए और धार्त भगवान शिव दिखाई दे जाएं तो इससे आपको समझ जाना चाहिए कि अब आपके जीवन से परिशानियों का अंत जल्दी हो जाएगा भगवान शिव आपकी सची अराधना भगती से बहुत खुश है और वो आपके घर में आने वाले हैं ऐसे में याद रहें कि शिव जी की भगती में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए घर को गंदा मत रखना क्योंकि आपके घर में भगवान शिव आने वाले हैं नमबर तीन शास्तरों के अनुसार माना गया है कि नील कंट भगवान शिव का प्रतीक है अगर आपके घर में सावन के महीने में नील कंट छत पर आकर बैठ जाए तो उसे भूल कर भी मत भगाना क्योंकि ये भगवान शिव का प्रतीक माना गया है ऐसे में आपको खुश होन आने के संकेत माने गए हैं अब आपके बुरे दिन जाने वाले हैं कहते हैं शिरी राम ने इस पक्षी के दर्शन करने के बाद ही रावन पर विजय प्राप्त की थी दोस्तों नमबर चार सावन के पवित्र महीने में अचानक से घर में काला साप दिख जाए तो बहुत ही सावन का महीना बहुत ही पवित्र माना गया है यह वो महीना है जिसमें भगवान शिव धरती पर आते हैं और उस घर में अपना वास बना लेते हैं सपने में किसी मंदिर में नाग नागिन का जोड़ा दिखना भी बहुत ही शुब माना गया है यह घर में शिव के आने के सं अब आपको खुश हो जाना चाहिए दोस्तो नमबर पांच सावन के शुब अफसर पर सोमवार के दिन डमरू की आवाज खंटियों की आवाज अगर सुनाई दे जाए तो यह अत्योंत शुब माना गया है इसका अर्थ यह है कि भगवान भूले नात आपसे प्रसन है और जल वीडियों में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद